Hello everyone, I am Riddhi Roy and you are watching Sky Is The Limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे SSC MTS के बारे में। SSC MTS है क्या, इसमें कौन-कौन एलिजिबल है, कौन-कौन से स्टूडेंट, उसके साथ-साथ यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फी कितना लगेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एज आपका कितना होना पड़ेगा, एज लिमिट क्या है, सब कुछ हम लोग जानेंगे। कौन सा पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे, सैलरी कितना आपका हो सकता है, डिटेल्स में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, एसएससी जॉब है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए। वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको सारा डिटेल्स पता चले। वीडियो को शेयर करना सभी फ्रेंड्स जोन में, सभी फ्रेंड्स ग्रुप पे, क्योंकि सभी फ्रेंड्स आपका अप्लाई कर पाएंगे इस जॉब के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब के लिए। तो वीडियो को अंत तक देखिए। तो चलिए ज्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले और एक चीज, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस जॉब का डिटेल्स जान लेते हैं, ये जॉब है क्या, आपका पोस्ट क्या क्या मिलेंगे आपको इस जॉब से, उसके बाद वन बाय वन सभी डिटेल्स हम लोग जानेंगे। तो ये जॉब जो है आपका SSC MTS है, SSC MTS recruitment. SSC आपको पता है कि स्टाफ सिलेक्शन जो आपका कमीशन होता है ऑल ओवर द इंडिया, वहां से आपका, अ, एम्प्लॉय, अ, चुना जाता है। और ये एमटीएस मतलब क्या है, एमटीएस मतलब है आपका मल्टीटास्किंग स्टाफ, मतलब जो मल्टीटास्क कर सकते हैं वो स्टाफ का आपका सिलेक्शन एमटीएस से होता है। अब ये तो आपको पता चल गया, पर यहाँ पे आपका किस किस आप बोल सकते हैं, अ, जॉब के लिए, किस किस जॉब पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। बहुत सारा जॉब पोस्ट है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नोटिफिकेशन दे दूंगा, वहां से जाके आप जॉब पोस्ट चेक कर सकते हैं। पर डिफरेंट डिफरेंट नॉन टेक्निकल जो जॉब पोस्ट है, सभी जॉब पोस्ट में आप अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे जो एप्लीकेशन फी है, आपका एप्लीकेशन फी जो वुमेन कैंडिडेट्स है, मतलब फीमेल कैंडिडेट्स हैं, एससी है, एसटी है, पीडब्ल्यूडी है, ईएसएम है, उनके लिए नील, मतलब कोई भी उनको पैसा देना नहीं पड़ेगा। पर जो मेल कैंडिडेट्स हैं एंड जनरल है, ईडब्ल्यूएस है, मेल कैंडिडेट्स है, ओबीसी है, तो आपको हंड्रेड रुपीज देना पड़ेगा, जो कि वेरी रीजनेबल मुझे लगता है कि एप्लीकेशन फी है सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब के लिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डेट्स, आपका जो ये फॉर्म फिलअप ये कब तक चलेगा, ये आपका थर्टी, अ, ट्वेंटी वन मार्च तक आपका चलेगा, मतलब 21 मार्च तक आपका फॉर्म फिलअप चलेगा। अभी आपके पास बहुत टाइम है, आप इजीली फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और डेट कब से है आपका अप्लाई, अप्लाई आपका कल से ही चालू हो चुका है। आप जाइए, आप आज भी अप्लाई कर सकते हैं, फरवरी एंड करके भी अप्लाई कर सकते हैं, आप मार्च में भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि मार्च का ट्वेंटी फर्स्ट तक आपको टाइम दिया यहाँ पे जा रहा है। नेक्स्ट आपका पेमेंट आपको इजीली ऑनलाइन के थ्रू आप कर सकते हैं, ऑफलाइन चालान से भी आप कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है किस थ्रू आप करेंगे। अगर आप ऑनलाइन में करें तो आप इजीली आप बोल सकते हैं रूपे या फिर आपका जो अदर प्रोसेस है, आपका वीसा कार्ड या फिर आपका डेबिट क्रेडिट किसी भी कार्ड से, फोन नेट बैंकिंग से आप इजीली पेमेंट कर पाएंगे। ये हो गया आपका total payment method and important dates. Next आपका एज लिमिट, बहुत ही ध्यान से सुनिए क्योंकि एज लिमिट यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
आपका एज अगर 18 साल से 27 साल के अंदर है तो आप इजीली यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। हालांकि आपका एज रिलैक्सेशन डेफिनेटली है, अगर आपका एससी है, एसटी है, ओबीसी है, पीडब्ल्यूडी है तो आपको एज आपका रिलैक्सेशन आपको मिलेगा फाइव इयर्स टेन इयर्स करके, वो डिपेंड करता है आपका कौन सा कोटा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नोटिफिकेशन का लिंक तो आपको मिल ही जाएगा, वहां से आप इजीली चेक कर पाएंगे आपका एज जो आपका रिलैक्सेशन है कितना आपको दिया जा रहा है। पर अदरवाइज आपको एटीन ईयर से ट्वेंटी सेवन ईयर्स अगर आपका एज है तो आप डेफिनेटली इसके लिए एलिजिबल हैं। एक बार डेट भी आप लोग चेक कर लेना, बर्थ का डेट कब दिया गया है और लास्ट डेट कब दिया गया है वो एक बार आप चेक कर लेना, ठीक है। ये हो गया आपका एज लिमिट। नेक्स्ट आपका क्वालिफिकेशन क्या क्या रहना पड़ेगा, मैं आपको डेफिनेटली बता दूं, टेन पास अगर आप हैं तो आप इजीली एप्लीकेबल हैं, इजीली आप अलाउड हैं। हो सकता है किसी भी बोर्ड से, किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने आ, आपका मैट्रिक जो आपका एग्जामिनेशन है वो आपने दिया है, या फिर टेंथ जो एग्जामिनेशन है, बोर्ड का जो एग्जामिनेशन है आपने दिया है, तो ईजिली आप एलिजिबल हैं। ऐसा नहीं है कि आपका कोई पर्टिकुलर बोर्ड से होना पड़ेगा, कोई भी बोर्ड आपका हो, टेंथ पास अगर आप हैं तो डेफिनेटली आप एलिजिबल हैं इसके लिए। अब चले जाते हैं हम लोग यहाँ पे आपका total vacant seats. Total vacant seats यहाँ पे डिटेल्स में अनाउंस अभी तक नहीं किया गया है, पर बहुत सारा वैकेंट सीट्स आपको मिलेंगे। अब ये ना समझ के ना सोच के आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि वैकेंट सीट्स बहुत सारा आपको यहाँ पे मिलेगा। नेक्स्ट जो जो स्टूडेंट्स और भी क्वेश्चन करते हैं कि यहाँ पे एग्जामिनेशन मोड क्या होगा, एग्जामिनेशन का डिटेल्स भी मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ, क्योंकि एग्जामिनेशन आपका डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन थ्रू ही एंट्री मिलेगा। उससे पहले आपको सैलरी बोल देते हैं। सैलरी इस पे आपको हाईएस्ट ट्वेंटी थाउजेंड तक भी मिल सकता है स्टार्टिंग सैलरी, एंड उससे अबव भी मिल सकता है, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास आपको सैलरी मिल सकता है यहाँ पे स्टार्टिंग। हो सकता है अगर और भी अच्छा पोस्ट है और ज़्यादा भी हो सकता है, ट्वेंटी फाइव के आसपास भी हो सकता है, पर आपका मैं एवरेज बोल रहा हूँ ट्वेंटी, एटीन, नाइनटीन या फिर ट्वेंटी ऐसा करके आपको सैलरी मिलेगा, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है, आप पर्टिकुलरली नहीं बोल पाएंगे कि इतना ही आपको सैलरी मिलेगा, वो पोस्ट के अकॉर्डिंग आपका डिपेंड करता है, पर आपको ट्वेंटी थाउजेंड तक सैलरी यहाँ पे मिल सकता है। वो आपका डे बाय डे इंक्रीज होगा, जैसे ही आपका आप बोल सकते हैं जो आपका सैलरी है वो इंक्रीमेंट होगा, आपको वन बाय वन आपका सैलरी और भी इंक्रीज होगा। अब चलिए एग्जाम के बारे में जान लेते हैं। आपका टू पेपर में एग्जामिनेशन होगा, पेपर वन टायर वन जो आप बोल सकते हैं, एंड टायर टू या फिर पेपर टू, वहां पे आपको कैसे कैसे एग्जामिनेशन होगा। टोटल आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है। आपका पेपर वन में रहेगा आपका जनरल इंग्लिश ट्वेंटी मार्क्स का, next general intelligence and reasoning ये आपका रहेगा ट्वेंटी मार्क्स का, आपका न्यूमेरिकल आपका एप्टीट्यूड ट्वेंटी फाइव एंड आपका जनरल अवेयरनेस आपका 25 यहाँ पे क्वेश्चंस रहेंगे। सभी क्वेश्चन का एक नंबर करके है, मतलब जो आपका 25, 25, 25, 25 टोटल आपका 100 मार्क्स का आपका पेपर होगा, पेपर वन जो आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। और 90 मिनट्स आपको टाइम दिया जाएगा, आप 90 मिनट्स के अंदर आंसर करेंगे।
टोटल जो आपका टाइमिंग होगा। नेक्स्ट आपका जो पेपर टू होगा, वो होगा आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप। डिस्क्रिप्टिव टाइप मतलब क्या? आपको दिया जा सकता है शॉर्ट एसे लिखना पड़ेगा आपको होपफुली, या फिर आपको कोई लेटर लिखना पड़ेगा आपको इंग्लिश लैंग्वेज में या फिर कोई अदर लैंग्वेज में, वो आपका डिपेंड करता है कौन सा लैंग्वेज आप चूज करेंगे। उसमें आपको कोई शॉर्ट एसे या फिर लॉन्ग एसे या फिर लेटर आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव टाइप आपका होगा पेपर टू और वहां पर आपको थर्टी मिनट्स टाइम दिया जाएगा। ठीक है, ये हो गया आपका, आप बोल सकते हैं टू पेपर का डिटेल्स। तो यही आपको एग्जामिनेशन में भी देना पड़ेगा। ये एग्जामिनेशन आपका कब होगा? टायर वन का जो एग्जामिनेशन है, कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जामिनेशन है, वो आपका होगा एक से twenty seven two thousand twenty one, मतलब one to twenty seven two thousand twenty one. And जो आपका एग्जामिनेशन टू है डिस्क्रिप्टिव पेपर का, वो आपका एग्जामिनेशन होगा नवंबर में, नवंबर ट्वेंटी फर्स्ट में वो आपका एग्जामिनेशन होगा। तो अभी टाइम है आपके पास बहुत सारा, उस अंदर आप आराम से प्रिपरेशन कर सकते हैं, पर टू टायर में ये एग्जामिनेशन होगा। फिर से बता देता हूं, आपका एक होगा कंप्यूटर बेस्ड जो टायर वन है, आपका एक आप बोल सकते हैं तारीख से शुरू हो रहा है एक सात दो हज़ार इक्कीस से ट्वेंटी सात दो हज़ार इक्कीस के अंदर आपका होगा वो जो कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जामिनेशन है। एंड जो टायर टू एग्जामिनेशन वो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर का होगा, आपको लिखना पड़ेगा। वो एग्जाम जो आपका होगा वो होगा आपका इक्कीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, मतलब नवंबर इक्कीस दो हज़ार इक्कीस को आपका वो एग्जामिनेशन होगा। तो टू टायर में आपका एग्जामिनेशन होगा। अगर टायर वन आप पास करें, एलिजिबल हो, तो ही टायर टू के लिए आप एप्लीकेबल हो पाएंगे। तो ये सब डिटेल्स यहाँ पे बोला गया है। नीचे आपको ऑनलाइन में कैसे एप्लीकेशन करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। आपका एलिजिबिलिटी डिटेल्स के लिए भी आपको वहां पे दिया है, आपका नोटिफिकेशन भी वहां से मिल जाएगा। ये सब आप डिटेल्स में चेक कर सकते हैं। एग्जाम पैटर्न भी मैंने आपको बता दिया, और ऑफिशियल जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट भी आपका एसएससी के जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से ही आप चेक कर पाएंगे। तो ये सब डिटेल्स मुझे लगता है आप लोगों के लिए एनफ है। आप आराम से आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं और आप एलिजिबल भी हो पाएंगे, क्योंकि जो जो आप बोल सकते हैं माध्यमिक पास कैंडिडेट्स हैं या फिर आपका टेंथ पास कैंडिडेट्स हैं, आप सभी एलिजिबल है ये एग्जाम के लिए। डेफिनेटली आप एग्जाम में बैठ सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट के लिए। तो सब लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, डेफिनेटली अप्लाई करना। चैनल को करना सब्सक्राइब, क्योंकि सब्सक्रिप्शन अगर आप ना ले चैनल का बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट अबव ऐसे व्यूअर्स है जो वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं है, कब नहीं किया अभी तक, तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल में सभी एजुकेशनल अपडेट एंड उसके साथ साथ जॉब रिलेटेड अपडेट मिलते हैं। सब्सक्राइब कीजिए। तो यही था आज का वीडियो। चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय बाय।